हाई दोस्तो मैं हूँ प्रसेंजी तो आप देख रहे हैं EasyXL दोस्तो आज हम लोग इस वीडियो में Index, Match और VLOOKUP का एक Combined Function सीखेंगे तो देखें यहाँ पे जो Data है वो अलग-अलग Table में है और हम लोग को यहाँ पे जो Discount Rate है, Discount Rate लाना है यह सारे अलग-अलग Table से, यहाँ पे चार प्रोडक्ट है, Lactogen, Preen and Nan and Baby and Me तो चारो Table में ही चारो प्रोडक्ट का अलग-अलग Discount Rate दिया हुआ है और हम लोग को यहाँ पे Discount लाना है, यह Unit के उपर Base करके और Product Name की उपर Base करके जैसे कि यहाँ पे मैं अलड़ी एक निकाल के रखा हूँ, ठीक है देखिए यहाँ पे अगर मैं Product Name चेंज करता हूँ और Unit अगर सेम रहने देता हूँ, Discount Rate चेंज हो जाता है साथ ही साथ अगर मैं यहाँ यहाँ पे Finally जीए मैं कर देता हूँ, कुछ अलग Unit अलग कर देता हूँ, तो देखिए Discount Rate चेंज होता है तो कुछ इस तरह के Data के उपर बिसिकली यह Function बहुत Useful होता है अगर यह Data कुछ इस तरह का होता, मतलब एक ही Table में होता, तब तो यह बहुत आसान हो जाता तब हम लोग Index और Match का Combined Function है वो Use करते हैं और बड़े आसानी सा हम लोग को Data मिल जाता लेकिन यहाँ पर जो Data है वो अलग-अलग Table में है तो Simple Index और Match का Combined Function हम लोग यहाँ पर Apply नहीं कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो आज हम लोग यह जो Combined Function है Index, Match और We Look Up का वही यहाँ पर सीखेंगे साथ ही साथ नया कुछ और भी चीज़ सीखेंगे जैसे की तो दोस्तों यहाँ पर देखें मेरे पास जो Data है यहाँ पर चार प्रोड़क्ट है लैक्टोजन, प्रीन, नैन, बेबी, अन्मी चारो प्रोड़क्ट का ही चार अलग-अलग Table है और चार अलग-अलग Table में चारो प्रोड़क्ट का ए तो यहाँ पर हम लोग एक डाल देंगे दूसरा table है prenan का तो यहाँ पर हम लोग 2 डाल देंगे तीसरा table lan का है और चौता table है baby and me का तो हम लोग यहाँ पर 4 डाल देंगे तो इस तरह से हम लोग table number यहाँ पर लिख लेंगे और दोस्तों यह बहुत ही important है क्योंकि ये जो है ये इस function के लिए बहुत एक important role play करेगा ठीक है तो चलिए अभी function के उद चलते है is equal to index अभी हम लोग का function सुरू हो गया ठीक है मैं तो आजूम कर देता हूँ देखिए ये वाला जो हम लोग function use करें वो ये है नीचे वाला तो index में सबसे पहले यहाँ पर हम लोग reference choose करेंगे अभी दोस्तों यहाँ पर एक reference हम लोग choose नहीं कर सकते क्योंकि चार product का चार अलग-अलग table है और चार अलग-अलग table में discount rate mentioned किया हुआ है तो हम लोग को यहाँ पर multiple reference choose करना है उसके लिए bracket start करेंगे इसके बाद देखे यहाँ पर जो table में हम लोग जो table number mention किये थे product wise उस हिसाब से हम लोग को यहाँ पर reference choose करना है ठीक है जैसे कि देखे लैक्टोजन का table number एक था तो हम लोग सबसे पहले lactogen का यहाँ पर reference choose करेंगे ठीक है इसके बाद comma लगाएंगे दूसरा table number pre-nan का था तो हम लोग यहाँ पर pre-nan का reference choose करेंगे उसके बाद 3 number पर था nan तो हम लोग यहाँ पर nan का reference choose करेंगे और last यानि की 4 number पर था baby and me तो यहाँ पर हम लोग 4 number पर baby and me का reference choose करेंगे ठीक है इसके बाद सब reference को एक साथ select करेंगे और f4 दबा देंगे इससे क्या होगा सारे reference जो है वो fix हो जाएगा अगर हम लोग इसको fix नहीं करते तो नीचे अगर drag करते तो ये सारे selection नीचे आ जाता और नीचे वाले सारे function गलत हो जाता ठीक है तो अभी यहाँ पर हम लोग comma लगाएंगे next क्या है next है देखिए यहाँ पर row number reference हम लोग डाल दिये इसके बाद row number ठीक है तो दोस्तो row number जो है उसके लिए हम लोग match function यूज़ करेंगे ठीक है match function में सबसे होता है look up value look up value क्या होता है ये unit इसके हम लोग as a look up value करेंगे क्योंकि unit की हिसाब से हम लोग यहाँ पर discount ठोण देंगे ठीक है इसके बाद comma लगा के look up एरे तो look up एरे क्या होगा ये unit जहाँ पर सारे units जो है mention क्या होगा है तो देखिए हर एक table में unit mention क्या होगा है लेकिन हर table का unit से वो same है और sequence भी same है तो हम लोग कोई भी एक table का unit as a look up एरे select कर लेंगे match function के लिए ठीक है तो ये हम लोग यहाँ पर ये वाला जो reference है वो select कर लेते है आप चाहें तो lactogen छोड़के किसी से भी कोई भी यहाँ से भी आप कर सकते थे या फिर यहाँ से भी आप कर सकते हो कोई डिक्कत ने क्योंकि हर एक table का unit से आप सेम से mention किया हुआ है और sequence भी सेम से में तो चलिए हमें lactogen का ही यहाँ पर reference ले लेता हूँ इसके बाद इसको भी fix कर देते हैं खुमा लगाते हैं और इसके बाद यहाँ पर आता है match type तो यहाँ पर हम लोग exact match नहीं लगाएंगे यहाँ पर हम लोग लगाएंगे एक यानिकी less than match less than match क्यों लगा रहा है दोस्तों क्योंकि देखिए यहाँ पर 364 unit कोई खरीदा है lactogen का लेकिन यह जो 364 unit है वो हमारे यहाँ पर यानिकी reference में mention किया हुआ नहीं है तो इसके मतलब अगर मैं हम लोग यहाँ पर 0 use करता तो यह function जो है यहाँ पर आके 364 unit ढूंडता उसको नहीं मिलता और यहाँ पर यह ए नहीं आ जाता तो हमारा report जो है वो गलत हो जाता तो यह क्या करेगा 364 मतलब 300 से 399 तक जो भी unit से वो 300 के category में आ जाएगा आके इसको क्या करेगा इसका row number इसको यहाँ पर बता देगा तो less than जो match type है वो कुछ इस तरह से काम करता है अगर यहाँ पर 464 होता तो यह 400 से 499 तक यह 400 की slab में आ जाता तो यहाँ पर दोस्ता हम लोग bracket close करेंगे इसका बाद कॉमा लगाएंगे कॉमा लगाने के बाद आता है column number तो दोस्तों यहाँ पर एक कोई particular column हम लोग नहीं डाल सकते क्योंकि हर एक product का discount rate जो है वो अलग-अलग table में mention क्या हुआ है जो की अलग-अलग column में है ठीक है तो कोई एक particular column था हम लोग यहाँ पर डाल नहीं सकते हैं तो यहाँ पर हम लोग column number को skip कर जाएंगे तो इसके लिए हम लोग दूसरा एक कॉमा लागाएंगे इसके बाद आता है area number ठीक है तो अभी basically area number होता क्या है area number पूछ नहीं दोस्तों यहाँ पर जो हम लोग table बनाये थे छोटा सा table तो यह table number कह लीजिए या फिर इसी sequence की अनुसार हम लोग जो यहाँ पर reference choose किये थे वही reference number होता है area number मतलब देखिए यहाँ पर table में ल comida का table नमबर था 1 इसी हिसाब से हम लोग यहाँ यहाँ पर reference choose किये थे पहला reference था lactogen का तो इसका मतलब area number lactogen का हो जाएगा 1 अगर prinen होता तो prinen का table number था 2 तो इसी हिसाब से हम लोग यहाँ पर reference choose किया तो दूसरा reference था प्रिनेन का तो area number भी हो जाएगा 2 इसलिए मैं कहा था यह table जो है यह बहुत important है तो यहाँ पर हम लोग का product क्या है lactogen, तो lactogen का area number क्या होना चाहिए, obviously 1 अगर यहाँ पर reference देखके आपको नहीं पता चल रहा है और अगर आप यह table देखके यह reference चूज किये हो, तो बड़े आसानी से यह table देखके आपको पता लग जाएगा तो lactogen का area number हो गया हम लोग का 1 अभी हम लोग bracket close कर देंगे यहाँ तक हम लोग का function वो पूरा complete हो गया है अभी हम लोग enter दबाएंगे तो देखिए जैसे enter दबाया पूरा discount rate यहाँ पर आगया और मैं tag कर दिया नीचे सब का यहाँ पर discount rate आगया लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा गलती हो गया हम से क्या गलती हो गया देखिए pre 9 का देखिए 267 तो हिसाब से यह 200 के slab में आना चाहिए जो की discount rate है जिसका 5% लेकिन यहाँ पर दिखा रहा है 2% तो यह गलत हो गया तो अगर गलत हो गया तो यहाँ पर na आना चाहिए था लेकिन यहाँ पर percentage आ रहा है तो कहां से आ रहा है बिसिकली देखिए यहाँ पर जो हम लोग area number डालेते एक manually डालेते वो था lactogen का लेकिन यहाँ पर pre 9 भी है baby and me भी है and nan भी है लेकिन हम लोग जब इसको नीचे ड्रैग किया सब का area number हो गया एक तो यह function बिसिकली कर क्या रहा है कोई particular column number तो हम लोग दिया नहीं एक area number दे दिया तो यह क्या कर रहा है यह जो unit को ढूंड रहा है वो particular इसी range के अंदर ढूंड रहा है इसी area के अंदर ढूंड रहा है जिसके वज़ा से जो भी यहाँ पर percentage आया है discount rate आया है वो सारे lactogen का आ गया है देखिए नैन का 408 मतलब हिसाब से तो इसको 9% मिलना चाहिए था लेकिन इसको मिला 4% तो यह जो 4% है यह lactogen का 400 units का discount rate यहाँ पर आ गया है तो हम लोग को यह जो area number है इसको automatic बनाना है ठीक है तो इसको automatic कैसे बनाएंगे क्योंकि हर एक function में आचे घुसके तो हम लोग area number change नहीं कर सकते है बहुत time लग जाएगा तो इसको automatic बना लेकिन हम लोग यहाँ पर vlookup यूज़ करेंगे vlookup lookup value क्या होगा यह product में ठीक है comma लगाएंगे table array क्या होगा table array होगा यह जो table हम लोग पहले ही बनाया थे ठीक है यहाँ पर हम लोग यह पूरा table select कर लेंगे ठीक है पूरा table select कर लिया अभी column index number क्या होगा अभी this range को हम लोग fix कर देते ठीक है comma column index number column index number होगा यह दो क्योंकि मैंने आप लोग को बताया table number ही area number है यहाँ फिर reference number ही area number होता है तो अगर हम लोग वी look up लागा कि यह table number यहाँ पर लाया तो वही हो जाएगा हम लोग का index function में area number ठीक है तो यह column index number होगा दो comma लागा के 0 for approximate match ठीक है अभी हम लोग यहाँ पर enter दबाएंगे दूसरा एक packet close करके ठीक है एंटर दबाते हैं तो देखिए अपर discount आगया अब इसको हम लोग नीचे ता track कर देगे तो देखिए अब यह percentage change हो गया यहाँ पे तो देखिए pre-ran का 267 मतलब 200 के slab में आ रहा है तो 5% discount इसको मिल गया है baby and me का 247 मतलब 200 के slab में 6% देखिए है यहाँ पे 6% आ गया तो दोस्तो आभी देखिए यह जो है function accurately काम कर गया सबका accurately discount यहाँ पे so कर रहा है ठीक है तो दोस्तो इसको छोड़के यह combination के इलावा भी और एक combination है जो हम लोग use कर सकते है दोनों का ही result same आएगा आप लोगों को जो भी आसान लगे वही combination आप use कर सकते हो ठीक है तो दूसरा combination क्या है चलिए है यहाँ पे डालते है is equal to index फिर से bracket start यहाँ भी हम लोग reference tools कर लेंगे यह table number के अनुसर पहला था lactogen का उसके बाद था pre nan का उसके बाद था nan का उसके बाद था baby and me का ठीक है अभी इसको हम लोग क्या करेंगे fix कर देंगे select करके alt tab 4 दवाने से यह fix हो जाता है उसके बाद bracket close comma match lookup value होगा unit comma लगाए कोई भी एक table चलिए में अभी nan का यह table select कर लेता हूँ ठीक है इसको fix कर देता हूँ comma लगाता हूँ यहाँ पे less than match के लिए हम लोग 1 डालेंगे bracket close comma लगाएंगे column number skip करने के लिए face एक comma लगाएंगे अभी यहाँ पे हम लोग we lookup नहीं लगाएंगे यहाँ पे हम लोग लगा सकते हैं और एक match function ठीक है match अभी lookup value क्या होगा यह product name ठीक है अभी इसको कहाँ ढूनेगा क्योंकि हर एक तो product name तो सारे एक ही column में या फिर एक ही row में mention किया हुआ नहीं है तो हम लोग को जैसे पता है match function में lookup array जो होता है वो particular एक column या फिर एक particular range यानि कि particular एक row हम लोग select कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे तो कोई भी एक particular column या फिर row नहीं है जहाँ पे सारे product में तो क्या करेंगे दोस्तों अब थोड़ा ध्यान दीजिए एक जगा है जहाँ पे सारे products है mentioned क्या हुआ है जो की है ये table ठीक है तो इस table का ये वाला portion हम लोग column का ये वाला range select कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं इसको इसको if for दवा के fix कर देंगे उसके बाद 0 डालेंगे for exact match यहाँ पे हम लोग 0 डालेंगे ना कि 1 डालेंगे इसको bracket close करेंगे और enter दबाएंगे तो देखिए discount rate यहाँ पे आ गया और इसको आम लोग नीचे तर ट्रैक कर गएंगे तो देखिए सब का discount rate दोनों में ही same same आया ठीक है तो एक हम लोग index match और vlookup का combination से combine function मनाया दूसरा index match and match मतलब index और match का एक combine function यहाँ पे आप लोग को जो आसान लगे आप apply कर सकते हो दोनों में result same आएगा तो दोस्तो आई hope कि आप लोग को समझ में आया कि किस तरह से ये combine function use होता है अगर data ऐसे अलग-अलग table में होता है तो ठीक है with condition तो बहुत आसान है दोस्तो प्रैक्टिस कीजिए अगर कोई दिखा थे तो नीचे comment करके आप मुझसे पूछ सकते दोस्तो I hope कि दोस्तो आप लोग को ये video अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो like कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मद भूलिए अगर उस्तों ठीक है तो आज के लिए इतना ही है फिर मिलेंगे एक नया function के साथ नया video के साथ अबता के लिए बाइ